Hello friends, welcome back to the tech SabKuch channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन पांच ऐसे smartphone की जो कि दस हज़ार के अंदर एक best value for money smartphone बन जाते हैं, जिसमें कि कैमरा, बैटरी और परफॉर्मेंस काफी अच्छी देखने को मिलती है। और इनमें से कुछ upcoming smartphone भी है जो कि इस महीने के एंड तक लॉन्च कर दिए जाएंगे, जिनका आपको वेट जरूर से करना चाहिए। तो सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखें। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं एक नॉन चाइनीज smartphone की जो कि सैमसंग कंपनी की तरफ से आता है, Samsung M11। दोस्तों दस हज़ार की कीमत में यही एक ऐसा smartphone है जो कि हमें सैमसंग कंपनी की तरफ से मिलता है, जिसमें कि सिर्फ three plus thirty two G B storage दी गई है। हालांकि इसमें four plus sixty four G B मिल जाती है, बट उस कीमत में आपको और भी अच्छे अच्छे smartphone मिल जाएंगे। बात करें इसके फीचर की तो इसमें हमें सिक्स पॉइंट फोर इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, जिसमें कि आठ मेगापिक्सल का पंच होल कैमरा दिया गया है। और इसके बैक में थर्टीन मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें कि पांच मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिल जाता है विथ फिंगरप्रिंट सेंसर। और परफॉर्मेंस के लिए इस फोन में हमें स्नैपड्रैगन फोर फिफ्टी चिपसेट दिया गया है, जिसमें कि आप डेली टास्क वगैरह इजीली कर सकते हैं, बट गेमिंग वगैरह अच्छे से नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा इस फोन में हमें पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है, जिसमें कि फिफ्टीन वोल्ट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है। तो ओवरऑल फोन में कोई भी एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेगी। ट्रिपल कार्ड स्लॉट दिया गया है, बट इस रेंज में आपको काफी बढ़िया फीचर और परफॉर्मेंस मिल सकती है। बट वहीं अगर आप इसमें सैमसंग के ही फोन लेना चाहते हैं तो ये फोन एक साल के लिए तो ठीक रहेगा, बाद में थोड़ा सा स्लो जरूर से हो जाएगा। वहीं अगर आप अपना बजट थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं तो इसके बदले में आप Samsung M21 ले, जो कि एक वैल्यू फॉर मनी smartphone रहेगा। नेक्स्ट दोस्तों अगर आपका बजट आठ हज़ार रुपये है तो ऐसे में पाँच सौ रुपये ऐड करके रियलमी नार्जो ट्वेंटी ये smartphone ले सकते हैं। वैसे इस फोन में four plus sixty four G B variant नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता है, जिसमें कि सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, सो जो कि आठ मेगापिक्सल का कैमरा वाले वाटर ड्रॉप नोच में आता है। वहीं इसके बैक में रियलमी सी थ्री वाला डिजाइन देखने को मिलता है, जिसमें कि ट्वेल्व मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, साथ में फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। इस फोन में स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर दिया गया है, जो कि इसके बजट के अकॉर्डिंग ठीक ठाक है। इसमें आप डेली टास्क, मल्टीटास्किंग और गेमिंग वगैरह कर सकते हैं, बट हैवी गेमिंग वगैरह इस पर नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा इस फोन में हमें पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है विथ टेन वोल्ट चार्जिंग के साथ में। और ये phone out of the box Android ten पर मिलता है, साथ में triple card slot with dual four G SIM मिल जाते हैं। इस फोन के कुछ खामियों की बात की जाए तो इसमें हमें three plus G B RAM मिलती है, जो कि काफी कम है, और इसका प्रोसेसर थोड़ा सा ओल्ड हो गया है, और कैमरा भी सिर्फ ट्वेल्व मेगापिक्सल का ही मिलता है। और वहीं इस फोन में हमें एड्स और ब्लोटवेयर ऐप्स भी देखने को मिलेगी। और लास्ट इसमें कोई भी फास्ट चार्जिंग और यूएसबी टाइप सी नहीं मिलते। नेक्स्ट फोन की बात करें तो वो है इन्फिनिक्स हॉट टेन। ये फोन भी अभी कुछ महीनों पहले ही लॉन्च किया गया था। इस फोन की कीमत साढ़े नौ हजार रुपये है four plus sixty four G B variant की। इस फोन में हमें सिक्स पॉइंट सेवेंटी एट इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, जो कि वीडियोस और ऑनलाइन क्लासेस के लिए काफी सही रहने वाला है, जिसमें कि पंच होल कैमरा डिजाइन दिया गया है। वहीं इसके बैक में क्वाड कैमरा सेटअप और फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। तो इस फोन का लुक और डिजाइन काफी अच्छा बनाया है कंपनी ने। और बात करें इसके परफॉर्मेंस की तो इसमें हमें MediaTek Helio G seventy chipset मिलता है, जो कि काफी कमाल का चिपसेट है। अगर आप गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं तो इस बजट में ये अच्छा परफॉर्म करने वाला है। और बात करें इसके कैमरा की तो इसमें हमें सिक्सटीन मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिल जाता है। इसके फ्रंट में आठ मेगापिक्सल का लेंस दिया गया है।
इसके अलावा इसमें हमें पाँच हज़ार दो सौ एम एच की बिग बैटरी मिलेगी, जिसको कि आप एटीन वोट की चार्जिंग से चार्ज कर पाएंगे, बट इसके बॉक्स में सिर्फ टेन वोट का चार्जर ही आपको मिलेगा। अगर आपको इस बजट में एक बिग डिस्प्ले और गेमिंग प्रोसेसर चाहिए, साथ में आपको कैमरा भी डिसेंट मिलता है, तो इसको आप देख सकते हैं। इसके अलावा इस फोन में हमें यूएसबी टाइप सी नहीं मिलता और इसमें काफी ज्यादा ब्लोटवेयर एप्स एंड एड्स देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट दोस्तों, अगर आप दस हजार की कीमत में best परफॉर्मेंस वाला फोन लेना चाहते हैं तो ऐसे में भी हाल ही में टेक्नो कंपनी ने tecno pova smartphone को इंडिया में लॉन्च किया है। इस फोन में हमें 6.8 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है, जिसमें कि पंच होल डिजाइन दिया गया है और ये फोन काफी बड़ी डिस्प्ले के साथ में आता है, तो आप इस पर मूवीज, ऑनलाइन क्लासेस वगैरह भी आराम से ले सकते हैं। अगर परफॉर्मेंस की बात की तो इस फोन में हमें मीडियाटेक हीलियो जी एटी का चिपसेट मिलता है, जो कि गेमिंग मल्टीटास्किंग वगैरह करने के लिए काफी अच्छा चिपसेट है। साथ में इसमें हमें four plus sixty four G B storage भी दी गई है और ये phone out of the box Android ten पर मिलेगा, जिसमें कि टेक्नो कंपनी का लॉन्चर दिया गया है। वहीं इस फोन के कैमरा की बात की जाए तो इसके रियर में सिक्सटीन मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिल जाता है, जिसमें कि दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, दो मेगापिक्सल का मैक्रो और एक एआई लेंस मिल जाता है। वहीं इस फोन में फ्रंट में आठ मेगापिक्सल का कैमरा ही दिया गया है। ना बात करें इस फोन के बैटरी की तो इसमें हमें छह हजार एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है, जिसको कि एटीन वोट की चार्जिंग से आप चार्ज कर पाएंगे। तो ओवरऑल फोन में परफॉर्मेंस काफी अच्छी मिलेगी, बैटरी बैकअप काफी अच्छा मिलेगा और कैमरा भी आपको डिसेंट मिल जाता है। बट वहीं कुछ खामियों की बात की जाए तो इसमें हमें फुल एच डी प्लस डिस्प्ले नहीं मिलता, कैमरा में कोई अल्ट्रा वाइड लेंस नहीं है, यूएसबी टाइप सी पोर्ट नहीं मिलता और इसके यूआई में काफी ज्यादा ब्लोटवेयर एप्स एंड एड्स देखने को आपको मिलेगी। नेक्स्ट और लास्ट दोस्तों, अगर आपका बजट दस हजार रुपये है तो इस लिस्ट में सबसे best smartphone मैं कहूँगा, अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो Redmi 9 Prime आप ले सकते हैं। अगर आपको गेमिंग वगैरह करनी है तो इसमें हमें मीडियाटेक हीलियो जी एटी मिल जाता है, जिसमें कि आप इसके बजट के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। और इस बजट में ये एक ऐसा फोन है जिसमें कि फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है। बाकी अभी तक जितने भी फोन मैंने बताए हैं उनमें सब में एच डी प्लस रेजोल्यूशन ही दिया गया है। वहीं इसमें हमें थर्टीन मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, जिसमें कि आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, पांच मेगापिक्सल का मैक्रो और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिए गए हैं। बट फ्रंट कैमरा वही आठ मेगापिक्सल का ही मिलता है। तो ओवरऑल कैमरा इस फोन में हमें काफी अच्छे मिलते हैं। अगर आप अल्ट्रा वाइड मैक्रो वगैरह भी निकलना चाहते हैं तो इस फोन से निकाल सकते हैं। और इस फोन में हमें पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है, जिसको कि आप एटीन वोट की चार्जिंग से चार्ज कर पाएंगे, तो ये भी काफी अच्छी बात हो जाती है। इसके अलावा इस फोन में हमें triple card slot, USB type C, dual four G, three point five M headphone jack, fingerprint and face unlock मिल जाते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो ये अभी तक का एक best फोन है दस हजार के अंदर, जिसमें कि हमें डिस्प्ले, परफॉर्मेंस, कैमरा और बैटरी सब कुछ काफी बढ़िया मिलता है। वहीं अब मैं दो ऐसे smartphone बता देना चाहता हूँ जिनको कि आप दस हजार के आसपास में खरीद सकते हैं, जिसमें कि आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा खर्च करेंगे तो best value for money phone बन जाते हैं। अगर आप पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा खर्च कर देते हैं तो Realme Narzo twenty smartphone आपको मिल जाता है, जो कि साढ़े दस हजार रुपये में मिल जाएगा। वहीं अगर आप सेल में या कार्ड ऑफर लगा देते हैं तो ये फोन दस हजार के अंदर भी आपको मिल जाएगा। इसमें हमें सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाता है, जिसमें कि अगेन आठ मेगापिक्सल का कैमरा ही दिया गया है और बैक में स्क्वायर शेप में फोर्टी एट मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिल जाता है। और अगर आप इस बजट में गेमिंग भी करना चाहते हैं तो इसमें हमें MediaTek Helio G eighty five chipset मिलता है, जो कि इस बजट में काफी कमाल की बात हो जाती है। और इसमें छह हजार एम एच की बड़ी बैटरी मिलेगी, जिसमें कि एटीन वोट की चार्जिंग दी गई है। तो इस फोन में हमें कैमरा, परफॉर्मेंस, बैटरी सब कुछ बढ़िया मिलेगा और सिर्फ डिस्प्ले एच डी प्लस मिलता है। तो अगर आपको डिस्प्ले से इतना कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता तो ये फोन Redmi 9 Prime से अच्छा है, इसको आप ले सकते हैं। नेक्स्ट और लास्ट फोन आता है इंडियन ब्रांड जो कि सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी smartphone इस टाइम पर बना हुआ है। अगर आप एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हैं तो ये best value for money phone रहेगा ग्यारह हज़ार की कीमत में। वहीं ये एक नॉन चाइनीज smartphone भी है माइक्रोमैक्स इन नोट वन। इस फोन में हमें सिक्स पॉइंट सिक्सटी सेवन इंच का full H D plus I P S L C D display मिलता है, जो कि एक सेंटर पंचोल डिजाइन में आता है, जिसमें सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, जो कि इस बजट में किसी और फोन में नहीं मिलता। वहीं इसके बैक में फोर्टी एट मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिल जाता है, जिसमें कि अल्ट्रा वाइड मैक्रो और डेप्थ सेंसर भी दिए गए हैं। और इसमें हमें परफॉर्मेंस के लिए MediaTek Helio G eighty five chipset मिलता है, जिसमें कि आप गेमिंग में मल्टीटास्किंग ईजिली कर सकते हैं। और इस फोन में हमें पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलेगी, जिसमें कि एटीन वोट की फास्ट चार्जिंग और यूएसबी टाइप सी देखने को मिलेगी। तो overall full H D plus display, forty eight megapixel का क्वाड कैमरा, सिक्सटीन मेगापिक्सल का selfie camera, Helio G eighty five chipset और एटीन वोट की फास्ट चार्जिंग इस फोन को इस कीमत में best value for money smartphone बना देती है। तो अगर आपका बजट दस हज़ार रुपये है तो मैं कहूँगा कि आप एक हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करके इस फोन को आप ले सकते हैं, जिसमें कि stock Android, lag free experience, no ads, no bloatware apps और क्लीन एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। तो इसको आप जरूर से ले सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आप कुछ upcoming smartphone की बात कर लेते हैं जो कि दस हज़ार के अंदर हमें इस महीने के एंड तक देखने को मिलेंगे, जिसमें कि सबसे पहले फोन आता है poco m3। दोस्तों सबसे पहले इस फोन का लुक और डिजाइन काफी अच्छा मिलता है, जिसमें कि ब्लैक, ब्लू और येलो कलर दिए गए हैं। वहीं इसके फ्रंट में सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंच का full H D plus display मिलता है, जिसमें कि वाटर ड्रॉप नॉच में आठ मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। वहीं इस फोन के बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें कि फोर्टी एट मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस, दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाएगा। और इस फोन में हमें मीडियाटेक हीलियो सिक्स सिक्सटी टू का चिपसेट मिलेगा, जिसमें कि four plus one twenty eight G B storage दी जाएगी। वहीं इस फोन में हमें छह हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलेगी, जिसको कि आप एटीन वोल्ट की चार्जिंग से चार्ज कर पाएंगे। ये फोन दस हज़ार की इससे कम कीमत में लॉन्च किया जाएगा, जो कि इस महीने के एंड तक हमें देखने को मिलेगा, तो इसका भी वेट आप कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों रेडमी भी अपना एक smartphone अठारह दिसंबर को लॉन्च कर सकती है, जिसका नाम होगा Redmi 9 power। इस फोन में हमें सिक्स पॉइंट फाइव थ्री इंच का display, Snapdragon six sixty two chipset, forty eight megapixel का ट्रिपल कैमरा, छह हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी। ये फोन भी दस हज़ार से कम बजट में लॉन्च किया जाएगा, तो इसको भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों सैमसंग कंपनी भी अपना एक नया smartphone launch करने वाली है, सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेल्व। इस फोन को ब्लूटूथ और वाईफाई अलायंस वेबसाइट पर देखा गया है, जिसमें कि हमें सिक्स पॉइंट फाइव इंच का डिस्प्ले, स्नैपड्रैगन फोर फिफ्टी चिपसेट, थर्टीन मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा, सात हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिल सकती है। तो अगर आप एक नॉन चाइनीज smartphone लेना चाहते हैं तो इसका वेट आप कर सकते हैं। सो गाइस ये थे वो सभी smartphone जिनको कि आप इस टाइम पर खरीद सकते हैं और साथ में वेट कर सकते हैं कुछ upcoming smartphone का। बाकी आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ कि आप कौन सा फोन लेना पसंद करेंगे दस हज़ार के अंदर। और वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे एक और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.